Good evening friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों, PATNA HIGHCOURT से अपर मुख्य सचिव के के पाठक सर को झटका लगा है। दोस्तों आइए देखते हैं पूरी खबर क्या है। PATNA HIGHCOURT ने के के पाठक के आदेश पर लगाई रोक, कोचिंग की टाइमिंग तय करने का अधिकार नहीं, स्कूल के समय कोचिंग बंद रखने को कहा था अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने। दोस्तों PATNA HIGHCOURT ने शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के आदेश पर रोक लगा दी है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के आदेश से सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक कोचिंग चलाने की रोक को खारिज कर दिया है। हाईकोर्ट में मंगलवार को कोचिंग एसोसिएशन ऑफ भारत की याचिका पर सुनवाई हुई। जस्टिस मोहित कुमार शाह की सिंगल बेंच ने सुनवाई के दौरान कहा कि प्रदेश के कोचिंग संस्थानों पर इस तरह का फैसला लेने का अधिकार बिहार सरकार को नहीं है। कोर्ट ने कहा कि इस तरह के फैसले लेने का अधिकार सिर्फ कोर्ट के पास है। इसके बाद सिंगल बेंच ने शिक्षा विभाग के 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 पाठक के आदेश पर रोक लगा दी। दरअसल के के पाठक ने 31 जुलाई को आदेश दिया था कि स्कूल के समय में कोचिंग नहीं खुलेंगे। सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक कोचिंग नहीं चलाने का आदेश दिया था। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक 31 जुलाई को जारी हुआ था आदेश। दोस्तों दरअसल शिक्षा विभाग ने 31 जुलाई को शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने राज्य के कोचिंग संस्थानों पर नकेल कसते हुए बड़ा आदेश जारी किया था। स्कूलों में उपस्थिति प्रभावित न हो इसके लिए आईएएस के के पाठक ने आदेश जारी किया था। अपने आदेश में कहा था कि स्कूलों के संचालन के समय कोचिंग संस्थान संचालित किए जाने के कारण स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति कम हो जाती है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आईएएस के के पाठक ने सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक कोचिंग संस्थान बंद रखने का आदेश दे दिया था। एसोसिएशन समेत अन्य लोगों की ओर से PATNA HIGHCOURT में 16 सितंबर को याचिका दायर की गई थी। कोचिंग एसोसिएशन ऑफ भारत ने हाईकोर्ट में याचिका दायर कर मामले में हस्तक्षेप की मांग की थी। दोस्तों शिक्षा विभाग की ओर से 3 आदेश जारी हुए थे। कोचिंग संचालकों को ये देखना था कि वह स्कूल की टाइमिंग के समय यानी कि सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे के बीच कोचिंग न चलाएं। इसके पहले और बाद में वे कोचिंग चलाने के लिए फ्री हैं। कोचिंग संचालक अपनी फैकल्टी में गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट स्कूलों के टीचर्स और दूसरे एम्प्लॉयज को काम पर न रखें। अगर कोई गवर्नमेंट वर्कर या अधिकारी बोर्ड में होता है तो इसकी जानकारी वहां के डीएम को दें। दोस्तों के के पाठक के फैसले का कोचिंग एसोसिएशन ऑफ भारत ने विरोध किया था। एसोसिएशन के सचिव सुधीर कुमार सिंह ने भास्कर से बातचीत में कहा था कि बिहार में कोचिंग संस्थान बंद करने पड़ेंगे और इस फैसले से 7 से 8।
इस फैसले से सात से आठ लाख रोजगार प्रभावित होंगे, साथ ही प्रदेश को राजस्व को भी बड़ा नुकसान होगा। दोस्तों, राजधानी पटना समेत बिहार के कई शहरों में कोचिंग संस्थानों की काफ़ी संख्या है। खासकर राजधानी पटना में भारी संख्या में कोचिंग संस्थान चलाए जा रहे हैं। छठी क्लास से लेकर यूपीएससी की तैयारी को लेकर कई नामी गिरामी कोचिंग संस्थान है। कोचिंग संस्थानों का समय सुबह छः बजे से रात दस बजे तक फिक्स है दोस्तों। तो अब के के पाठक को PATNA HIGHCOURT से झटका लगा है और कोचिंग अपने समय के अनुसार ही सुबह छः बजे से रात के दस बजे तक खुलेंगे और इसमें अब किसी भी तरह का कोई रोक नहीं है। जो रोक के के पाठक ने लगाया था हाईकोर्ट ने उसे हटा दिया है दोस्तों। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप SUN 7H के साथ बने रहें। धन्यवाद।